हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे Vodafone Idea की, जिसके ऊपर पहले भी हमने काफ़ी वीडियोज़ बनाई हैं, बताया था कि कहां पर इसे सपोर्ट लेता हुआ नजर आ रहा है। अगर वो सपोर्ट टूटता है तो स्टॉक काफ़ी वीक हो सकता है, ये भी हमने बताया था, और क्या रजिस्टेंस लेवल है उसके ऊपर भी हमने बात की थी। तो सपोर्ट जोन तो आपको क्लियरली दिखाई दे रहा है, ये सपोर्ट जोन था, यहाँ पर इसको ब्रेक कर दिया है इसने, जो कि लगभग बनता था नौ रुपये तीस पैसे चालीस पैसे के आसपास का। तो ये जो कैंडल का लो है आप देख सकते हैं नौ रुपये पैंसठ पैसे के आसपास का बन रहा था, और नौ रुपये पैंसठ पैसे के आसपास ही देखिए यहाँ पर जो है नेक्स्ट बन रहा था। यहाँ पर अगर आप देखें नौ रुपये पैंतीस पैसे के आसपास का, तो ये जो जोन था पूरा का पूरा नौ रुपये तीस पैसे पैंतीस पैसे के आसपास का, तो ये एक स्ट्रॉन्ग बेस था। आप देखेंगे मल्टीपल टाइम इसके ऊपर स्टॉक आया और इसके ऊपर ही इसने जो सपोर्ट लिया, बट यहाँ पर इसको ब्रेक कर दिया है। ये एक मेन कंसर्न है, क्योंकि जो पहले जो मेजर सपोर्ट था अब वो एक रेजिस्टेंस की तरह इसके लिए काम कर सकता है। तो नौ रुपये चालीस पैसे के आसपास का स्टॉक जो है अब रेजिस्टेंस फेस कर सकता है उसके ऊपर। नीचे के लेवल आप देखेंगे इस टाइप से पूरी की पूरी ट्रेंड लाइन जो आपने देखी है यहाँ पर लगी हुई, यहाँ तक स्टॉक जरूर जा रहा था। आप देखेंगे इस लाइन को अब हम नहीं करेंगे क्योंकि ये जो है डाउन ट्रेंड के अंदर है स्टॉक बेसिकली। आप देखेंगे यहाँ पर स्टॉक इस टाइप से और यहाँ पर स्टॉक जो है इस टाइप से जो है पूरी की पूरी रजिस्टेंस यहाँ पर फेस किया। उसके बाद देखिए ये जो लाइंस हैं ये भी रजिस्टेंस की लाइंस हैं, यहाँ तक स्टॉक जरूर जाता था बट रजिस्टेंस फेस करके उसके बाद नीचे ही आ रहा था। तो यहाँ पर स्टॉक जो है बेस बनाता हुआ अपना नजर आ रहा था। इस पूरी रेंज के अंदर ये जो लाइन थी ये मेन लाइन थी जिसको इसने ब्रेक कर दिया। अब जो स्टॉक का लोअर लेवल बनता है वो आठ रुपये चालीस पैसे के आसपास का निकल कर आता है कि स्टॉक जो है हो सकता है अपने इसी लाइन को दोबारा से टेस्ट करे। जो आप देख सकते हैं पहले इन लाइंस के आसपास स्टॉक आता था, इसी लाइन के ऊपर बेस बनाता था, तो हो सकता है स्टॉक इसी लाइन के ऊपर अपना बेस बनाए और यहाँ तक स्टॉक नीचे फिसलता हुआ नजर आए। ऊपर जाने से पहले देखेंगे इसी लाइन के ऊपर जो स्टॉक था इसने काफ़ी अच्छा रेजिस्टेंस भी फेस किया था और जब इसको ब्रेक किया था तब स्टॉक के अंदर मोमेंटम आता हुआ नजर आया था। तो ये जो लाइन है ये काफ़ी इंपॉर्टेंट लाइन है और आठ रुपये चालीस पैसे के आसपास की ये लाइन बनकर आती है, आठ रुपये चालीस पैसे से लेकर आठ रुपये बीस पैसे के बीच में, क्योंकि छोटा स्टॉक है तो आप देख सकते हैं। तो आठ रुपये चालीस पैसे आठ रुपये बीस पैसे तक स्टॉक जो है यहाँ पर फिसलता हुआ नजर आ सकता है। अभी एट पॉइंट नाइन सेवन के आसपास स्टॉक चल रहा है। तो इस टाइप के जो लेवल्स हैं, आप अगर इसके अंदर किसी भी टाइप की ट्रेडिंग कर रहे हैं या इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो ट्रेंड लाइंस को ड्रॉ करके रखिए। स्टॉक एक डाउन ट्रेंड के अंदर है, क्लियरली आपको इसकी पोजीशन दिखाई दे रही है, इस टाइप से नहीं जा रहा है, ये इस टाइप से जाता हुआ नज़र आ रहा है। तो यहाँ पर बिल्कुल आपको थोड़ा सा अलर्ट रहने की ज़रूरत है, क्योंकि जो हाइज बन रहे हैं वो भी आप देखेंगे। पहले यहाँ पर एक हाई लगाया इसने, उसके बाद का नया हाई यहाँ पर लगाया, थर्ड हाई यहाँ पर लगाया, फोर्थ हाई इसने बार बार यहाँ पर टच किए हैं। उसके बाद के हाई देखेंगे यहाँ तक स्टॉक जरूर गया है बट उसके बाद नीचे ही जाता हुआ नजर आ रहा है। तो हाई जो है नीचे की ओर आते हुए नजर आ रहे हैं, एक डाउन ट्रेंड के अंदर स्टॉक है। अगर डेली बेस पे देखें तो थर्टी की आरएसआई है जो कि वीक स्ट्रक्चर को शो कर रही है।
वीकली आरएसआई को भी देखेंगे तो 39.75 है, यहाँ पर भी वीकनेस है पूरी तरह से। अगर मंथली आरएसआई देखेंगे तो 44.94 की है, यहाँ पर भी एक वीकनेस बनी हुई है। तो टोटली अभी वीक चार्ट स्ट्रक्चर है, जब तक ये नौ रुपये चालीस पैसे को दोबारा से ब्रेक करके ऊपर की तरफ नहीं निकलता है तब तक आपको इसके अंदर कोई भी ट्रेडिंग या फिर इन्वेस्टमेंट का नहीं सोचना है। इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से वैसे भी इसके अंदर नहीं बनता है, बट ट्रेडिंग भी आपको जो करनी है इस लाइन को जब ब्रेक करके ये ऊपर की तरफ निकलता है तभी आपको इसके अंदर कोई पोजीशन बनाने की सोचनी है। ये जो लाइन है आप देख सकते हैं क्लियरली, इस लाइन के ऊपर जो स्टॉक है क्लोजिंग नहीं दे पा रहा है, तो बार बार इस लाइन के आसपास आ रहा है। डेली चार्ट आप देख रहे हैं, जब भी इस लाइन के ऊपर की क्लोजिंग देना स्टार्ट करे तब इसके अंदर ही आपको पोजीशन ले सकते हैं, वो भी सिर्फ स्टॉप लॉस लगा के, और इस लेवल के आसपास तक स्टॉक जो है जाता हुआ नज़र आ सकता है। तो बिल्कुल आप स्टॉप लॉस लगा के इसके अंदर ट्रेडिंग कीजिए, इन्वेस्टमेंट का कोई भी नज़रिया इसके अंदर अभी नहीं बनता है। Thank you, धन्यवाद।